जिला अस्पताल के आपातकालीन वार्ड के सामने टेंपो में तेज आवाज में गाने बजाना पड़ा महंगा, कोतवाली पुलिस ने की कार्यवाही। Churu के राजकीय भरतिया जिला अस्पताल के आपातकालीन वार्ड के सामने बुधवार शाम टेम्पो में तेज आवाज में गाने बजाना टेम्पो ड्राइवर को महंगा पड़ गया। Churu की कोतवाली थाने के एएसआई गिरधारी लाल सैनी ने ध्वनि प्रदूषण अधिनियम में कार्यवाही करते हुए आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने टेम्पो में से स्पीकर आदि उपकरण भी जब्त कर लिए। कोतवाली थाना एएसआई गिरधारी लाल सैनी ने बताया कि शहर में चलाए जा रहे विशेष अभियान के दौरान राजकीय भरतिया जिला अस्पताल पहुंचे तो वहां आपातकालीन वार्ड के सामने टेम्पो में एक व्यक्ति तेज आवाज में हिंदी फिल्मों के गाने बजा रहा था, जिससे अस्पताल के कार्मिकों और मरीजों को व्यवधान पैदा हो रहा था। इस पर पुलिस ने ध्वनि प्रदूषण अधिनियम के तहत कार्यवाही करते हुए Churu के वार्ड संख्या तीन निवासी मोहम्मद आसिफ को गिरफ्तार कर लिया और स्पीकर इत्यादि उपकरण जब्त कर लिए। उन्होंने बताया कि एसपी दिगंत आनंद के निर्देश पर आरएनसी एक्ट के तहत कार्यवाही आगे भी जारी रहेगी।